हेलो फ्रेंड्स तो आज फिर से मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त लजीज लखनऊ के kate masale ka gosht के स्टू की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत सिंपल तरीके से बनता है और ऑथेंटिक रेसिपी तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक जो है वो मेरे लिए बहुत कीमती है और आपके लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, इसलिए ज़रूर से मेरे चैनल को जो है तो लाइक kijiye, share kijiye और सब्सक्राइब kijiye। तो सबसे पहले हमने जो है तो mutton stew के लिए गोश्त लेना है। तो हमने जो है तो इस तरह का गोश्त लिया है, जो बीच में से थोड़ी सी नसें होती है ना, उस तरह का गोश्त लेना है वन के जी। इससे जो है तो mutton stew जो है तो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही आला लगता है। तो इस तरह का एक बार गोश्त ले लीजिएगा। तो गोश्त को तो हमने क्या किया है, इस तरह से ले लिया है वन के जी। इसे वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद में इसे निथरने के लिए साइड में छन्नी में डालकर रख देंगे। अब जो है तो छन्नी में निथरने के बाद में इसे एक बोल में ले लेंगे। तीन टेबल स्पून भरकर जो है तो इसमें हम लहसुन, अदरक और जो है तो हरी मिर्च का दरदरा कूटा हुआ पेस्ट डालेंगे। नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। टू टेबल स्पून जो है तो टोमेटो सॉस डालेंगे। एक बड़ा टोमेटो कटा हुआ डाल देंगे इसमें, इस तरह से। अब इन सारे मसालों को, टोमेटो सॉस को और मटन को अच्छी तरह से जो है तो मिक्स कर लेंगे। तो इसमें हम जब भी मटन यूज़ करते हैं ना, हड्डियाँ यूज़ नहीं करते। अगर आपको पसंद हो तो आप यूज़ कर सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद में इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ देना है। जब तक ये मैरिनेट होता है तब तक हम अपनी दूसरी तैयारी कर लेंगे। उसके लिए हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर एक बड़ा सा भगोना रखेंगे, इसमें 200 ग्राम ऑयल डालेंगे। इसमें खड़े मसाला डालेंगे, जैसे कि पाँच लौंग, पाँच काली मिर्च और जो है तो वन टेबल स्पून ज़ीरा, तीन हरी इलायची और दो से तीन दालचीनी के टुकड़े। इसे अच्छी तरह से हमने चटकने देना है। अब इसमें जो मैरिनेट किया हुआ मटन है ना, ये हम इस तरह से इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से इसकी भुनाई शुरू कर देंगे। जितना प्यारे तरीके से हमें भूनना भूनेंगे हम, उतना ही बढ़िया ये मटन बनकर रेडी होगा। तो देखिए, इसे अच्छी तरह से हमने पाँच मिनट तक के भूनने के लिए छोड़ दिया था। फिर से हम इसे इसमें चमचा चलाते रहेंगे ताकि ये बढ़िया तरीके से भून जाए। अब इसमें तीन से चार मीडियम साइज़ के हमने अनियन लिया और इस तरह से मोटा मोटा चॉप करके इसमें डाल देंगे। अगर आपने हाफ़ के जी mutton stew बनाना है kate masale का, तो फिर जो है तो दो मीडियम साइज़ के अनियन लेना है। लेकिन हमने जो है तो मटन ज़्यादा लिया तो हमने तीन से चार जो है तो इस तरह की मोटी मोटी अनियन कटी हुई हमने इस्तेमाल की। अब इसे मिक्स कर देंगे और ढक्कन ढक देंगे। लो फ्लेम पर इसे आधे घंटे के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे।
ताकि सारी चीज़ें बढ़िया तरीके से गल जाए। तो देखिए आधा घंटा हो चुका था, यानी लगभग तीस मिनट हो चुके थे। तीस मिनट में देखिए अपने आप के जो आंग का इसका जो गोश्त का जो मॉइस्चर होता है उसमें और जो इसमें हमने टोमेटो वगैरह इस्तेमाल किया ना उसके मॉइस्चर में ये बढ़िया तरीके से गल चुका है। तो अभी थोड़ी देर और भी हम गलाएंगे, लेकिन इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे, जैसे कि वन टेबल स्पून काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, जिससे तीखापन थोड़ा कम आए लेकिन कलर ज़्यादा आए, क्योंकि हमने पहले भी लाल मिर्च यूज़ की है। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर यूज़ करेंगे। टू टेबल स्पून जो है तो हम धनिया पाउडर डालेंगे इसमें, और वन टीस्पून जो है तो साबुत धनिया डालेंगे, दो से तीन लाल सूखी मिर्च डालेंगे इसमें और अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है। अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है। गैस का फ्लेम लो ही रखना है, वरना जो है तो मसाला जल ना जाए अगर फुल फ्लेम पर हम इसे पकने के लिए छोड़ेंगे तो। हमने इसमें बिल्कुल भी वाटर इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसमें 250 ग्राम हमने दही यूज़ की है। आप सोचिए मटन का मॉइस्चर, दही का और जो ऑयल होता है उसमें ये कितना अच्छे तरीके से बनकर रेडी होगा। तो दही डालने के बाद में अच्छी तरह से हमने मिक्स किया है। देखिए बढ़िया तरीके से दही जब भी आप लेना तो फेंट कर इस्तेमाल किया, वरना जो है ना तो इसकी ग्रेवी फट जाती है। कभी आप बिना फेंटा हुआ आप अगर दही इस्तेमाल करोगे तो। अब फिर से ढक्कन ढक देंगे और एकदम लो फ्लेम पर दम पर इसे पकने देंगे फिर से 20 मिनट के लिए, ताकि जो मसाला भी अच्छी तरह से पक जाए और मटन भी। अब देखिए यहाँ पे 20 मिनट हो चुके थे और मटन भी बढ़िया तरीके से जो है तो गल चुका था और मसाला भी बहुत ही अच्छी तरीके से जो है तो सॉफ्ट हो चुका था। और देखिए इसके अंदर जो ग्रेवी कितनी अच्छी दिख रही थी और ऑयल भी कितना रिलीज़ हो चुका था। इसमें खूब सारा पुदीना और धनिया के पत्ते को चॉप करके हम इसमें डालेंगे, फिर से मिक्स करेंगे इसे। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए और इसमें कितनी ग्रेवी है। अब इस टाइम पे जो है तो हमारा गोश्त बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपको थोड़ा सा पतला चाहिए यानी सालन टाइप चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा वाटर डालें और पका लें, लेकिन हमें इस तरह का सूखा सूखा चाहिए था तो हमने क्या किया, इसे पका कर देखिए बाहर निकाले। थोड़ा ठंडा होने के बाद का इसका लुक देखिए इस तरह का आएगा। नान के साथ, परोठों के साथ, तंदूरी रोटी के साथ में इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है। आप एक सर्विंग डिश लेंगे और जो है तो ये मटन सर्व करेंगे। ऊपर से इसकी तग जो है तो तरी डालेंगे। देख कर ही आ गया ना मुंह में पानी, तो एक बार ज़रूर से इस लखनऊ के खड़े मसाले के जो है तो मटन स्टू की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ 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 लाइक kijiye, share kijiye, सब्सक्राइब kijiye। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर अमेजिंग से वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।